Hello friends, welcome to our session, welcome to StudyIQ I A S. मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो हमारी सीरीज स्टार्ट की थी, क्या नाम था उसका? उसका नाम था CSAT in ten hours. भाई टेन आवर्स में जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं CSAT के जो हमें कवर करने चाहिए, जिसमें हमें मैक्सिमम गेन मिले एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम में टारगेट क्या है? एग्जाम में टारगेट है सिक्सटी सिक्स पार करना, ठीक। तो उसमें आज हम लोग हमारे नाइन्थ लेक्चर में आए हैं। जो टॉपिक आज कवर करेंगे इसका हर साल एक क्वेश्चन नहीं दो क्वेश्चन यूपीएससी में फिक्स है। हर साल दो क्वेश्चन फिक्स है। कौन सा टॉपिक? सिलोजिज्म। अगर नहीं समझ में आया सुन के कि यार सिलोजिज्म क्या होता है, तो all cats are dog, some dogs are animal, ऐसे करके कुछ स्टेटमेंट्स देता है और उन स्टेटमेंट के बेसिस पे आपको कंक्लूजन ड्रॉ करने बोलता है, ठीक। तो चलिए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले जो लास्ट के दो लेक्चर्स थे उसमें मैंने एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर किया था, which is your calendar. ये कवर हो चुका है, ठीक है। तो इसके भी सवाल आते हैं, एक सवाल। तो लास्ट की क्लासेस और आज की क्लासेस मिला लोगे तो तीन सवाल, साढ़े सात नंबर, ऐसे ही कर करके ऐड होगा। इंक्रीमेंटल एडिशन करेंगे तो सिक्सटी सिक्स तक पहुंच जाएंगे। तो स्टार्ट करने से पहले this is my mail I D, ये टेलीग्राम चैनल जहां पे ये पीपीटीज वगैरह डाल दिए जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Today's topic is syllogism, how to solve syllogism. देखो, इसको सॉल्व करने का तरीके तो बहुत सारे होते हैं, बट मैं कौन सा तरीका अप्लाई करूंगा? मैं अप्लाई करूंगा सबसे कॉमन सेंस वाला बेसिक तरीका, वेन डायग्राम बेस्ड अप्रोच। हमारा जो अप्रोच होगा वो होगा Venn diagram based approach syllogism में। मैं आपको वेन डायग्राम बनाना सिखाऊंगा और उसी वेन डायग्राम के बेसिस पे हम लोग जो है डिफरेंट डिफरेंट कंक्लूजन्स ड्रॉ करेंगे, ठीक। तो देखिए, सबसे पहले बताओ वेन डायग्राम के बारे में कुछ आइडिया है या नहीं है? वेन डायग्राम के बारे में कुछ आइडिया है कि नहीं है? जल्दी बताइए, any idea related to Venn diagram? Sir कैसे बनाते हैं, क्या होता है? देखो, आ, आपको मैं चार स्टेटमेंट देता हूं जो हमेशा मैं हर क्लास की शुरुआत इसी से करता हूं। All A is B, some A is B, some A is not B, और लास्ट में क्या आता है?
no A is B. ठीक, आपको सिलोजिज्म वाले क्वेश्चन में ये चार ही स्टेटमेंट मिलेंगे। ठीक, ऑल ए is B पहला स्टेटमेंट, सारे के सारे ए बी हैं। दूसरा स्टेटमेंट क्या मिल सकता है, सम ए is B, भाई कुछ ए जो है वो बी होंगे। ठीक, अच्छा, some A is not B, तीसरा स्टेटमेंट होगा कि कुछ ए जो है वो बी नहीं है। और आखिरी स्टेटमेंट आएगा नो ए is B. ये चार ही केस पॉसिबल है, ये चार ही स्टेटमेंट पॉसिबल हैं। तो आपको क्या करना है, आपको इनके वेन डायग्राम बनाना सीखना है। मुझे पता है निन्यानवे परसेंट स्टूडेंट को पता होगा सर कैसे ड्रॉ करना है, बट क्योंकि मेरा काम होता है बेसिक से पढ़ाना, तो इसको जल्दी से सीखते हैं और फिर सीधा पी वाई क्यू से स्टार्ट करेंगे। तो देखो ऑल ए is B मतलब जो ए का मेरा सर्कल होगा, सारा का सारा ए क्या है, बी है, तो ए का सर्कल कहां पर होगा, ए का सर्कल जो होगा वो बी के सर्कल के अंदर में होगा। नंबर वन का वेन डायग्राम, ठीक है, ये जो नंबर वन क्वेश्चन था इसका वेन डायग्राम ऐसा बनेगा, ऑल ए is B, सारे के सारे ए बी के अंदर में है। दूसरा केस ले लीजिए, some A is B, some A is B का मतलब क्या है, कुछ ए जो है वो बी होगा, मींस थोड़ा सा कॉमन इंटरसेक्शन वाला एरिया एग्जिस्ट करेगा। ये है आपका सेकंड वाला diagram, some A is B, कुछ ए को बी मान लेते हैं, तो ए और बी का इंटरसेक्शन जो शेडेड रीजन है वो कहलाएगा मेरा सेकंड वाला statement. This is my second statement, this is third, this is fourth. और अगर आगे बढ़ूं, थर्ड स्टेटमेंट पे बात करूं, some A is not B, भाई कुछ ए जो है वो बी नहीं है, इसका मतलब क्या हो रहा है, ये रहा ए का circle, some A is not B, ये हो गया मेरा बी का सर्कल। ठीक, वो ए जो बी नहीं है वो कौन सा रीजन रिप्रेजेंट करेगा, ये वाला रीजन। ठीक है, this is region three, some A is not B, ये हो गया। ऑल ए is B बना दिया, सम ए is B बना दिया, some A is not B ये भी बना दिया। अब अगर पूछेगा कि नो ए is B, भाई चौथे वाले का डायग्राम तो एकदम सिंपल है, दोनों का सर्कल अलग अलग, नो ए is B, ये हो गया मेरा फोर्थ वाला।
I hope आप समझ गए इसको। No A is B, some A is not B, वो ए का हिस्सा जो बी में नहीं आता, ये शेडेड रीजन। दूसरा वाला diagram, some A is B, मतलब ये वाला हिस्सा जो दोनों में कॉमन है। और ऑल ए is B का मतलब क्या हो रहा है, सारा का सारा मेरा ए जो है वो बी के अंदर है। तो अगर आप इतना समझ गए हैं तो आप सिलोजिज्म सीख गए, क्योंकि इसके बाहर कुछ नहीं है। बस इसके बाद common sense common sense apply करना है। इतना ही था सिखाने के लिए मेरे को, इतना ही था आपको सिखाने के लिए कि अगर आप इतना सीख गए तो अब आप सिलोजिज्म बना लोगे। शुरू करें शुरू करें सवालों को। अगर बेसिक थ्योरी क्लियर है तो इसका एक स्क्रीनशॉट रख लो अपने पास, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। देखो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले, ठीक है, आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले बेसिक तो सीख गए, अब बनाना है सिर्फ और सिर्फ सवाल। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपके लिए, ठीक, क्या इंफॉर्मेशन है देखिए, मॉर्निंग बैच लॉन्च हो रहा है, किसका, सबसे पहले ये समझना जरूरी है। P two I, what is P two I? Prelims to interview दो हज़ार चौबीस के एस्पिरेंट्स के लिए। Prelims टू इंटरव्यू मतलब एकदम बेसिक से शुरू किया जाएगा, प्रीलिम्स से, और कहां तक ले जाएंगे, इंटरव्यू तक के। इसकी बैचेस स्टार्ट हो रही है, मॉर्निंग बैच, ठीक, सुबह आठ बजे बीस मई से। इवनिंग बैच स्टार्ट हो रहा है पच्चीस मई से शाम के छः बजे से। डेली लाइफ क्लासेस होंगे। देखिए आपको क्या करना है, study I Q dot com पे जाके इस कोर्स के एक बार फीचर्स चेक करिएगा, ठीक है, इस कोर्स के एक बार फीचर्स चेक करिएगा। Daily live classes, G S paper one two three four, basic से एडवांस लेवल तक, CSAT के सेशंस, डेली करंट अफेयर्स के सेशंस, डेली जो करंट अफेयर्स सेशन होते हैं उन पे Prelims बेस्ड क्वेश्चन, उन पे मेंस बेस्ड क्वेश्चन। यूपीएससी की तैयारी में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, पंक्चुअलिटी मेंटेन करना, ईमानदारी से डेली पढ़ना, वो प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी यहाँ पर। बाकी जो कोर्स के और फीचर्स हैं वो आप एक बार चेक करिएगा जाके। तो if you want to enroll, if you wish to enroll, देखो बैच चालू हो रहा है बीस तारीख से मॉर्निंग वाला और ट्वेंटी फिफ्थ से इवनिंग वाला, तो you can join. Course की कीमत थी सेवेंटी थाउजेंड, बट वो डिस्काउंटेड प्राइस पे आपको मिलेगा two nine triple nine. If you want to use my code you can use my code also A T life, ठीक, इस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये आप इसको एक बार चेक कर लीजिएगा जाकर, ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी। चलो तो हम आगे बढ़ते हैं। अब ठीक, तो देखो ये है स्टेटमेंट आपके सामने। क्या कह रहा है statement? All huts are mansions and all mansions are temple. दो स्टेटमेंट दिया, सॉल्व दो मिनट बात करिएगा। आपको स्टेटमेंट दिया हुआ है, आपको कंक्लूजन बनाना रहेगा। अगर और सवाल दिखाऊं मैं आपको, ये तो सिंपल सिंपल सवाल है, ये होते हैं आपके पीवाईक्यूज के सवाल जो यूपीएससी पूछता है इस तरीके से। ठीक, तो इसमें आपको करना क्या है, इसमें आप लोग बनाएंगे वेन डायग्राम। अब जब आप पढ़ के ड्रॉ करोगे वेन डायग्राम को तो मल्टीपल वेन डायग्राम्स पॉसिबल होते हैं, एक तरीके से नहीं बनेंगे, दो तरीके से बन सकता है, तीन तरीके से बन सकता है, अलग अलग तरीकों से वेन डायग्राम बनता है। कंक्लूजन मैं वही वाला सही मानूंगा जो सारे वेन डायग्राम्स में फॉलो हो। अगर वो सारे वेन डायग्राम में फॉलो हो रहा है, ठीक है, तभी मैं इस कंक्लूजन को सही बोलूंगा। अगर एक में हो रहा है और बाकियों में नहीं हो रहा तो वो कंक्लूजन गलत हो जाएगा, ये याद रखना। अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करना चालू करेंगे, ये सॉरी ये था पहला question, some lions are tiger and no cats are lion, ये वाला फर्स्ट क्वेश्चन है। तो जितने भी वेन डायग्राम बन रहे हैं अगर सब में वो वैलिड है तो आपको तभी कंक्लूजन को राइट मानना। करिए इसको सॉल्व, आधा मिनट दे रहा हूं आपको, जल्दी से ट्राई कीजिए इसको और आंसर बताना। हम्म बनाए वाला क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, सम लायंस are tiger, तो ये रहा मेरा लायन का सर्कल, ठीक, और टाइगर का सर्कल कैसे बनेगा, ये हो गया मेरा टाइगर का सर्कल, ठीक। सम लायंस are tiger, पहले स्टेटमेंट से मेरा आ गया ये वाला डायग्राम, लायन और टाइगर के बीच में इंटरसेक्शन। अब क्या बोल रहा है देखो, नो कैट्स are lion, इसका मतलब क्या हो रहा है कि भाई कोई भी कैट लायन नहीं होगी, ये क्लियर है, कोई भी कैट लायन नहीं होगी, मतलब कैट और लायन के बीच में कोई इंटरसेक्शन नहीं होगा, ठीक। ये तो डायग्राम बन गया, बट इस स्टेटमेंट को देखो, लायन और टाइगर के बीच में इंटरसेक्शन था, कैट और लायन के बीच में इंटरसेक्शन नहीं है, because no cat are lions. पर क्या कैट और टाइगर के बीच में हो सकता है इंटरसेक्शन? क्या कैट और टाइगर के बीच में इंटरसेक्शन हो सकता है? स्टेटमेंट ने कुछ नहीं बोला है, तो we can consider एक केस ये बनेगा और दूसरा केस क्या बनेगा, टाइगर लायन और कैट। क्या ये भी पॉसिबल है सेकंड वाला डायग्राम? आप खुद बताइए देख के, क्या ये वाला केस भी पॉसिबल है कि कैट का लायन से इंटरसेक्शन ना हो, बट इस केस में कैट और टाइगर भी अलग अलग, इसमें कैट और टाइगर आपस में इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये दो केस पॉसिबल है। तो अब देखो कंक्लूजन चेक करते हैं। ये दो डायग्राम मैंने बना लिया, वन और टू। अब इसके बेसिस पे चेक करते हैं। नो लायंस are tiger, ठीक है, नो लायंस are tiger तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि लायंस और टाइगर के बीच में इंटरसेक्शन हो ही रहा है दोनों डायग्राम में। ये वाला कंक्लूजन गलत। सेकंड कंक्लूजन देखते हैं, सम टाइगर्स are cat. यहां पे देखो टाइगर और कैट के बीच में इंटरसेक्शन नहीं है, यहां पर है। मैंने क्या बताया था, वो कंक्लूजन सही मानूंगा जो दोनों में सेटिस्फाई हो, इसीलिए ये वाला भी गलत क्योंकि पहले वाले डायग्राम में ये सेटिस्फाई नहीं हो रहा, इसलिए इसका आंसर क्या आ जाएगा, neither one nor second conclusion follows. दोनों ही कंक्लूजन गलत हैं। देख लीजिए इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलूंगा। हाँ, टेक वर्ल्ड वाले जी पूछ रहे हैं कि सर एक केस में ऑल कैट और टाइगर, बिल्कुल हो सकता है कैट वाला सर्कल टाइगर के अंदर हो जाए, it may be possible, और उससे आंसर में कोई चेंजेस नहीं आएंगे। एक स्क्रीनशॉट ले लो। चलो नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये बताओ इसमें क्या होगा। ये यूपीएससी के क्वेश्चंस नहीं है, ये प्रैक्टिस के लिए है सिर्फ, इजी सवाल, ठीक। यूपीएससी के सवाल आगे आएंगे। इसको बनाइए, all huts are mansion and all mansions are temples. दीजिए आंसर इसका, मैं बनाऊं। सारे के सारे हट्स मैंशंस हैं, ऑल हट्स are mansions. ये देखो, ये हो गया मेरा हट का सर्कल। सबसे पहले सारे के सारे हट क्या हैं, मैंशंस हैं, मतलब ये किसके अंदर होंगे, they will be under mansion circle. ये मैंशन सर्कल के अंदर हो गए, पहला वाला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, ऑल मैंशंस are temple. भाई सारे के सारे मैंशंस क्या हैं, they are temple. ये बन गया मेरा डायग्राम, टेम्पल, मैंशन और हट। देख लीजिए यही डायग्राम आएगा आपका। सारे के सारे हट मैंशन है और सारे के सारे मैंशन जो है वो टेम्पल है। ये आ गया आपका डायग्राम, ठीक।
अब इस पे आप क्या कंक्लूजन फॉलो कर सकते हो? आप इस पे क्या कंक्लूजन, देखो सम टेम्पल्स are हट, इस डायग्राम में दिख रहा है कुछ टेम्पल हट होंगे, बिल्कुल, क्योंकि हट का सर्कल कहाँ है, टेम्पल के सर्कल के अंदर में है। ये वाला जो रीजन होगा, हाँ, वो सारे के सारे टेम्पल भी होंगे और हट भी होंगे, तो सम टेम्पल्स are हट सही है। सम टेम्पल्स are mansion, ये भी पॉसिबल है क्योंकि मैंशन का सर्कल किसके अंदर है, टेम्पल के अंदर है। मतलब क्या हुआ, दोनों कंक्लूजन सही हुए। आंसर क्या आएगा, बोथ कंक्लूजन फॉलोज, दोनों कंक्लूजन सही है। I hope समझ में आ गया होगा, बोथ करेक्ट। ठीक, देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये लीजिए एक और question, some camels are ship, no ship is boat. बताओ इसका आंसर क्या आएगा, शिप और कैमल वाला आपके सामने है क्वेश्चन, और आंसर तुरंत बताइए ट्वेंटी सेकेंड्स के अंदर, अन, उसमें ट्वेंटी सेकेंड्स के अंदर में, ज़्यादा समय नहीं लेना इसको। हो गया, लो बना देता हूँ। सम कैमल are ship, ये हो गया मेरा कैमल, ये हो गया आ, दूसरा पेन यूज करते हैं, ये हो गया मेरा शिप का circle. Some camels are ships. अब नो शिप is boat, देखो मैं दो डायग्राम नहीं बनाऊंगा, या बना देता हूं तुम्हारे लिए। नो शिप is boat ये लिखा हुआ है ना, तो ये देखो, ये तो हो गया कैमल और शिप की कहानी। अब बोल रहा है नो शिप is boat, मतलब आपका बोट कहाँ रहेगा, या तो यहाँ पे रह ले बोट, नहीं तो कैमल के साथ इंटरसेक्शन कर सकता है बोट। ये दो पॉसिबिलिटी आ गई मेरी डायग्राम में, ये दो पॉसिबिलिटी आ गई, या तो बोट शिप के साथ इंटरसेक्ट ही ना करे, बाहर रहे, नहीं तो बोट जो है एटलीस्ट कैमल के साथ इंटरसेक्ट कर ले। क्या कंक्लूजन बैठेगा बताओ? Some ships are camel, some ships are camel, देखिए ये दोनों में वैलिड है और ये तो स्टेटमेंट ही है एक तरह से, तो पहला वाला राइट। दूसरा, some camels are not boat. अब बताओ some camels are not boat, यहां पे तो सारे के सारे कैमल बोट नहीं है, यहां पर तो सारे के सारे कैमल बोट नहीं है, और यहां पे बताओ कौन सा कैमल बोट नहीं है, ये वाला हिस्सा, ये देखिए शेडेड हिस्सा, ये वाला कैमल जो है वो बोट नहीं है। पूछा क्या है? Some camels are not boat, बिल्कुल दोनों में सेटिस्फाई कर रहा है। Conclusion one and two both follows, conclusion one and two both follows. देख लीजिए इसको, some camels are not boat. हमेशा वो कैमल का हिस्सा जो शिप के साथ इंटरसेक्ट कर रहा है वो कभी भी बोट में नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि बोट और शिप को अलग अलग रखना है, समझे? तो बोथ फॉलोज आएगा। तुम लोग वन बता रहे थे कब से, इसका आंसर होगा बोथ फॉलोज। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। चलो ये वाला बनाते हैं, छोड़ो उस इजी क्वेश्चन को, ये वाला बनाइए। This is P Y Q, U P S C का previous year question. Some radios are mobile, all mobiles are computer, some computer are watches. तो फिर आपको दो कंक्लूजन दिया है, आधे मिनट में सॉल्व करो उसको, जल्दी सॉल्व करिए with in half a minute. हो गया? मैं बनाऊं? देखो, सम रेडियोज are mobile, क्या मतलब हो रहा है? ये रहा रेडियो और ये हो गया मेरा mobile. Some radios are mobile, पहला स्टेटमेंट तो हो गया, ठीक। All mobiles are computer, check करते हैं, ऑल मोबाइल्स are computer, ये हो गया मोबाइल का सर्कल कंप्यूटर के अंदर। अब बताओ, देखो सम कंप्यूटर्स are watches, अब आपको समझना होगा ये चीज कि इसमें कितने सारे वेन डायग्राम बनेंगे। सम कंप्यूटर्स are watches मतलब ये जो है कंप्यूटर और वॉच का सर्कल हो गया, ठीक। एक डायग्राम तो ये बन गया, सम कंप्यूटर्स are watches. अब ये सोचिए कि ये जो वॉच का सर्कल है ये ब्लू वाले से इंटरसेक्ट कर सकता था, पॉसिबिलिटी है। इसी वॉच वाले सर्कल को मैं एक और डायग्राम में मोबाइल के साथ, रेड वाले के साथ भी इंटरसेक्शन कर सकता है। ये देखो मोबाइल, रेडियो, कंप्यूटर और वॉचेस, ऐसा वाला डायग्राम भी पॉसिबल है, है ना, ऐसा वाला डायग्राम भी पॉसिबल है। वॉच के साथ इंटर वॉच जो है कंप्यूटर के साथ साथ मोबाइल के साथ भी इंटरसेक्ट कर ले। एक और डायग्राम पॉसिबल है, ये जो वॉच है पहले में ब्लू के साथ इंटरसेक्ट किया, दूसरे में रेड के साथ किया, तीसरे में चाहे तो पर्पल के साथ भी कर सकता है, क्योंकि स्टेटमेंट ने कुछ नहीं बोला है, स्टेटमेंट ने रेडियो और वॉच के बारे में कुछ नहीं बोला है, तो वो पॉसिबिलिटी भी आ सकती है। लो जल्दी से बना देता हूं उसको भी, ऐसा ऐसा ऐसा, और ग्रीन वाले को आप ऐसा ले लीजिए, इस तरीके से ये तीनों डायग्राम हो गए। अब कंक्लूजन किसमें आएगा, जो वन टू और थ्री तीनों में फॉलो करे, जो तीनों में फॉलो करे। पढ़ते हैं, certainly some radios are watches. Radio क्या है? रेडियो है मेरा पर्पल वाला कलर और वॉचेस है ग्रीन कलर। क्या some radios are watches, certainty certainty के साथ बोल रहा है कि कुछ रेडियो वॉच होंगे ही होंगे। चेक कर लीजिए, थर्ड वाले में तो सेटिस्फाई हो रहा है, सेकंड में सेटिस्फाई नहीं हो रहा, पर्पल और ग्रीन में कोई इंटरसेक्शन नहीं है। फर्स्ट वाला देखो आपका पर्पल और ग्रीन में कोई इंटरसेक्शन नहीं है, तो क्या हो जाएगा, conclusion one is wrong, conclusion one is wrong. Certainly some mobile are watches, देख लो मोबाइल क्या है रेड, वॉच क्या है ग्रीन। पहले वाले में दोनों इंटरसेक्ट नहीं कर रहे, सेकंड और थर्ड में कर रहे हैं पर फर्स्ट में नहीं कर रहे, इसीलिए कंक्लूजन टू भी गलत। आंसर क्या आएगा, neither conclusion one nor conclusion two, answer number D, दोनों का दोनों ही गलत है। तो इस तरीके से आपको बनाना है सवालों को when syllogism में। ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। आगे बढ़े अगले सवाल पे, एक और सवाल बनाते हैं, रुको, ये वाला ये वाला पढ़ाइए, ये वाला बनाइए question. Statement one and two given है, लीजिए half a minute and solve करो इसको जल्दी से, बताओ क्या आंसर आएगा, कौन सा ऑप्शन सही है।
आ, माथुर जी ने लिखा है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन भी पढ़ा दीजिए। मैंने पढ़ाया परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, आपको मिलेगा प्लेलिस्ट में, और नहीं तो मैं प्लान कर रहा हूँ कि आने वाले संडे को एक परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी आए हैं आज तक के, दो हज़ार ग्यारह से लेके दो हज़ार बाईस तक के, क्योंकि आप लोगों का फेवरेट टॉपिक है, आप लोगों के हिसाब से सबसे आसान टॉपिक है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, तो उसके सारे पीवाईक्यूज एक साथ सॉल्व कर देंगे, ये कर सकते हैं हम लोग। हम्म चलो क्या बोल रहा है, सम ग्रीन्स are blues. ये रहा मेरा ब्लू वाला सर्कल, ये रहा मेरा ग्रीन वाला circle. Some greens are blue, green blue, ठीक, सम ग्रीन्स are blue हो गया। और क्या करना है, सम ब्लूज are black, वही कहानी, सम ब्लूज are black, ये ऐसा हो गया, सम ब्लूज are black. अब देखो ये दो तरीके से बैठ सकता है, या तो ऐसा डायग्राम बन जाए या ग्रीन सॉरी ब्लू और ग्रीन का इंटरसेक्शन तो था ही, ग्रीन और ब्लैक को सम ब्लूज are black, ठीक। अच्छा अब जो है मेरा ब्लैक वाला सर्कल वो इस तरीके से भी हो सकता है, सम ब्लूज are black था, ग्रीन और ब्लैक के बारे में कुछ नहीं बोला है, ग्रीन और ब्लैक के बारे में कुछ नहीं बोला है, तो ये इस तरीके से भी इंटरसेक्ट कर सकते हैं। समझ रहे हैं आप इसको? तो क्या ऑप्शन आएगा, ऑप्शन चेक करते हैं। चलो कंक्लूजन वन बोल रहा है some greens are black, some greens are black, यहां पर तो ग्रीन और ब्लैक के बीच में इंटरसेक्शन है, यहां पर नहीं है, मतलब conclusion one is wrong, conclusion one is wrong, ठीक। नो ग्रीन is black, पहले वाले में तो सही है no green is black, but second वाले में गलत हो जा रहा है, इसीलिए कंक्लूजन टू भी हटा दीजिए। ऑल ग्रीन्स are black नहीं बैठ रहा, हटा दीजिए। ऑल ब्लैक्स are green नहीं बैठ रहा, हटा दीजिए। Neither one nor two nor three nor four, चारों के चारों कंक्लूजन सही नहीं बैठ रहे हैं, तो आंसर is D. देख लो इसको भी, एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जल्दी से लिख लीजिए, आगे बढ़ते हैं। और क्या क्वेश्चन है, रुको और कुछ क्वेश्चंस बनाते हैं इधर से। हम्म, कहाँ गया ये वाला बनाओ, चलो। All cats are dog and all cats are black, ये वाला बनाइए जल्दी से, with in half a minute, आधे मिनट में इसको सॉल्व करो और ऑप्शन बताना कौन सा सही बैठ रहा है।
आया किसी का आंसर? इसका भी डी आ रहा है, देखते हैं। ऑल कैट्स are dog, तो ये तो हो गया मेरा कैट का सर्कल, इसको डाल दो किसके अंदर, इसको इसको डाल दो डॉग के अंदर। ऑल कैट्स are dogs, ठीक। अच्छा, इसके साथ साथ क्या क्या हो रहा है देखो, all cats are black, all cats are dog तो थे, साथ में जो कैट्स हैं वो डॉग के सर्कल के अंदर भी आ रहे हैं, वो ब्लैक के सर्कल के अंदर भी आ रहे हैं। तो इसमें आपको देखो पॉसिबिलिटी क्या बन रही है, तीन केस बनेंगे। या तो ये हो जाए मेरा ब्लैक वाला सर्कल ऐसा, दूसरा केस कैसा बन सकता है, दूसरा केस बन सकता है कैट वाला सर्कल, और फिर था आपका डॉग वाला सर्कल, और सबसे ऊपर में आ जाए ब्लैक वाला सर्कल, ठीक। और तीसरा केस कैसा बनेगा, तीसरा केस देखो इंटरेस्टिंग है, ये हो जाएगा मेरा कैट वाला सर्कल, कैट के ऊपर डॉग वाला सर्कल, और ये हो जाएगा मेरा ब्लैक वाला सर्कल। ये तीन चीज हो सकती है, क्योंकि साफ साफ बोला गया है कि ऑल कैट्स are dog, मैंने बना दिया all cats are dog, red वाले सारे सर्कल कहां पर हैं, रेड वाले सारे सर्कल ब्लू सर्कल के अंदर में है। दूसरा केस क्या बोला, ऑल कैट्स are black. अब कैट को काले सर्कल के अंदर भी रखना है, पर वो काला सर्कल या तो ब्लू के अंदर हो जाए, या ब्लू सर्कल ब्लैक के अंदर हो जाए, या दोनों अलग अलग हो। ये तीन केसेस बन गए। कौन सा कंक्लूजन फॉलो करेगा बताओ? ऑल डॉग्स are black, क्या सारे डॉग ब्लैक हैं? नहीं, पहले में सेटिस्फाइड नहीं है, दूसरे में सेटिस्फाइड नहीं है, मतलब पहला, दूसरा और तीसरा। All dogs are black, first में भी सेटिस्फाई नहीं हो रहा, थर्ड में भी सेटिस्फाई नहीं हो रहा, मतलब it is a wrong conclusion. ये some dogs are not black, ये चेक करते हैं, कुछ कुत्ते काले नहीं हैं, इसमें है some dogs are not black, यहां पे सारे के सारे डॉग्स ब्लैक हो जा रहे हैं। इसीलिए जैसे ही इसने डायग्राम टू को फॉलो नहीं किया, कंक्लूजन टू गलत। आंसर क्या आएगा, neither conclusion one nor conclusion two, neither one nor two. देख लीजिए इसको भी, जल्दी से नोट कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस पे। बाकी ये पूरा प्रैक्टिस का ही खेल है। ये बनाओ, ये वाला पढ़िए, खेल पूरा प्रैक्टिस का ही है, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतने सवाल बनेंगे, कंसेप्ट इतना ही है। कुशाग्र जी बोल रहे हैं कैलकुलेशन वाला वेन डायग्राम, सेट थ्योरी बोल रहे हैं आप। सेट थ्योरी का अलग से एक सेशन ले लूंगा, ठीक, सेट थ्योरी का अलग से एक सेशन ले लूंगा। ओनली वन एंड थ्री, चलो सॉल्व करते हैं। ऑल पिक्चर्स are frame, सारे के सारे जो मेरे पिक्चर हैं ये किसके अंदर आएंगे? They will come under frame section. All pictures are frame, ये हो गया। ऑल फ्रेम्स are photo, सारे के सारे फ्रेम्स क्या होंगे? They will come under photo category. All frames are photo, ठीक। और क्या है? ऑल फोटोज are हिल, ये तो बड़ा सिंपल सवाल हो गया भाई। ऑल फोटोज are हिल, ये तो चार कंसेंट्रिक सर्कल्स बन गए, इसलिए तुम्हारे आंसर इतने जल्दी आ गए थे। अब बताओ क्या आंसर बनेगा इसमें से? ऑल फ्रेम्स are हिल, क्या सारे के सारे फ्रेम हिल हैं? यस, पॉसिबल है। सम फोटोज are picture, कहाँ है फोटोज? देखो फोटो के अंदर आ रहा है पिक्चर वाला सर्कल, मतलब सम फोटोज are picture, बिल्कुल पॉसिबल है। All pictures are hill, picture का सर्कल किसके अंदर आ रहा है? ग्रीन वाले सर्कल के अंदर, हिल्स के अंदर, ये भी सही है। सम फ्रेम्स are picture, देखो black circle is under red circle, तो कुछ फ्रेम्स जो होंगे वो ब्लैक सर्कल के अंदर आ रहे होंगे, तो सम फ्रेम्स are picture, तो आंसर क्या आएगा? All follows, option number A. इसमें क्या आएगा answer? All follows, option number A. ठीक, जल्दी से इसको नोट कर लीजिए, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन था। All follows, option number A हो गया। और चलें आगे, कुछ और क्वेश्चंस बनाते हैं। ये वाला बनाओ, charts are map, maps are globe, globes are picture, ये वाला ट्राई कीजिए, ये वाला सॉल्व करिए।
जल्दी से, within half a minute. Some charts are map, all maps are globe, some globes are picture, ऐसा वाला बना भी चुके हैं हम लोग क्वेश्चन। क्या कह रहा है देखो, कुछ चार्ट जो है वो क्या है, वो है मैप, ठीक, मतलब ये हो गया मेरा मैप वाली कहानी और ये हो गया चार्ट वाली कहानी। सम चार्ट्स are map, ये बन गया। अच्छा, ऑल मैप्स are globe, सारे के सारे मैप क्या है, they are globes, all maps are globes. अब सब ग्लोब्स are picture, वही कहानी बन गई। कुछ ग्लोब्स जो है वो है पिक्चर, याद है? अब ये जो पिक्चर और ग्लोब का सर्कल है ये सिर्फ ग्रीन और ब्लैक में इंटरसेक्शन हो सकता है, या आगे बढ़ोगे तो ये ग्रीन रेड के साथ भी इंटरसेक्ट कर सकता है, क्योंकि मैप और पिक्चर के बारे में कुछ नहीं बोला है। और इसको मैं आगे बढ़ाऊंगा तो ये ब्लू वाले के साथ भी इंटरसेक्ट कर सकता है। तीन डायग्राम बन रहे थे सीधे सीधे। ये देखो ब्लैक, ये हो गया मैप, कहाँ गया ब्लू ना, ये हो गया मेरा चार्ट। अब पिक्चर को मैं पहले सिर्फ ब्लैक के साथ इंटरसेक्ट कराया था, अब कराऊंगा रेड के साथ भी, ठीक। तो ये लीजिए, अरे ग्रीन था ना, हाँ। अब मैं इसको ऐसे इंटरसेक्ट करा दूंगा, तो ये बन गया एक और वेन डायग्राम। ये जो हम लोग क्वेश्चन किए थे वैसा ही है, और इसमें एक तीसरा केस भी बन जाएगा। तीसरा केस कैसे बनेगा, ये ब्लैक सर्कल हो गया, ब्लैक सर्कल के अंदर में आ गया आपका रेड सर्कल, रेड सर्कल के बाद आएगा आपका ये वाला सर्कल। और ग्रीन सर्कल को मैं कैसे बना सकता हूँ, ग्रीन सर्कल को मैं इस तरीके से बना सकता हूँ, ये देखो कि वो इसके साथ इंटरसेक्ट कर जाए। क्या करोगे, सम ग्लोब्स are chart, बताइए सम ग्लोब्स are chart, क्या ये स्टेटमेंट सही होगा? यस। क्यों? क्योंकि चार्ट्स are map बोल दिया है और सारे के सारे मैप ग्लोब हैं, तो तीनों में सेटिस्फाई कर रहा है ग्लोब और चार्ट। ब्लैक और ब्लू का इंटरसेक्शन तीनों में आ रहा है, ब्लैक एंड ब्लू का इंटरसेक्शन जो है वो तीनों में आ रहा है, तो this conclusion is right, this conclusion is right. Some pictures are chart, अब बताओ कुछ पिक्चर्स जो है वो चार्ट हैं? नहीं, ना इसमें सेटिस्फाई कर रहा है ना इसमें सेटिस्फाई कर रहा है, सिर्फ इसमें आ रहा है ब्लू एंड ग्रीन का इंटरसेक्शन, इसीलिए ये वाला कंक्लूजन गलत है।
Some pictures are map, clear दिख रहा है, रेड और ग्रीन का इंटरसेक्शन पहले वाले में नहीं आया है, रेड और ग्रीन का इंटरसेक्शन पहले वाले में नहीं आया है, ये भी गलत। सम चार्ट्स are map, यार सम चार्ट्स are map तो ऊपर में भी लिखा था और तीनों डायग्राम में मेरे को दिख भी रहा है, तो कौन सा आंसर आएगा इसमें? One and four follows, option number C, only one and four follows, option number C. ये आ गया आपका इसमें आंसर, ठीक, answer number C, option number C आएगा, not D और not B. ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। आगे बढ़ते हैं और एक और कुछ क्वेश्चंस बनाते हैं। चलिए ये वाले से स्टार्ट करते हैं, ये वाला बनाइए। All squares are circle, some rectangles are square, no triangles are circle. इसको ट्राई करो, जल्दी से इसको ट्राई कीजिए, बताइए आंसर्स क्या आएंगे इसके। ऑल सर्कल्स are square, ठीक है, ये रहा मेरा सर्कल, सर्कल को किसके अंदर डाल दूं? ऑल सर्कल्स are square, ये हो गया आपका square, all circles are square, ठीक। नहीं, ऑल स्क्वायर्स are circle, नहीं नहीं एक सेकंड, मैंने इसको उल्टा बना दिया है just, it is written as all squares are circle, तो ये हो जाएगा मेरा स्क्वायर का कहानी और सर्कल का ये ऊपर में हो जाएगा। अब ठीक है, ऑल स्क्वायर्स are circle. अब क्या बोल रहा है? सम रेक्टेंगल्स are square. अब देखिए सम रेक्टेंगल्स are square, ये हो गया कहानी, ये हो गई रेक्टेंगल की बात, सम रेक्टेंगल्स are square. अब क्या बोल रहा है? No triangles are circle, no triangles are circle. तो अब ट्रायंगल को क्या करोगे? ट्रायंगल को या तो बाहर बना दो इस तरीके से, ठीक है, this is triangle, एकदम ब्लू से बाहर ब्लैक हो गया, ठीक। और नहीं तो ट्रायंगल को आप कहाँ रख सकते हो? ट्रायंगल और रेक्टेंगल के बीच में इंटरसेक्शन पॉसिबल है। मैं दो डायग्राम नहीं बना रहा, मैं एक ही डायग्राम में दोनों को शो कर दे रहा हूं। या तो ट्रायंगल को एकदम ही बाहर कर दीजिए, किससे? रेक्टेंगल से, नहीं तो ट्रायंगल और रेक्टेंगल का इंटरसेक्शन कर लीजिए, क्योंकि ग्रीन और ब्लू, ब्लैक और ब्लू आपस में नहीं इंटरसेक्ट होने वाले, ब्लैक और ब्लू जो है वो आपस में नहीं इंटरसेक्शन होने वाले। पढ़ते हैं कंक्लूजन क्या है। ऑल रेक्टेंगल्स are circle, क्या सारे के सारे रेक्टेंगल सर्कल हैं? नहीं।
Some circles are rectangle, बिल्कुल पॉसिबल है। सम सर्कल्स हमेशा रेक्टेंगल होंगे, क्यों? क्योंकि सर्कल के अंदर आता है स्क्वायर, और स्क्वायर और रेक्टेंगल इंटरसेक्ट करना ही करना है। तो कंक्लूजन नंबर टू सही है, कंक्लूजन नंबर टू सही है। सम सर्कल्स are square, क्या सम सर्कल्स स्क्वायर होंगे? बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे स्टेटमेंट लिखा ही हुआ है ऑल स्क्वायर्स are circle, तो थ्री नंबर भी सही है, conclusion three. Some rectangles are triangle, इस वाले केस में तो ठीक है, सम रेक्टेंगल्स ट्रायंगल है, बट ये वाला जो मैंने केस बनाया था जिसमें मेरा ट्रायंगल का सर्कल रेक्टेंगल के बाहर था, तो क्या हो जाएगा? सम रेक्टेंगल्स are triangle गलत। तो two and three follows, option number C. Conclusion two and three follows, option number C. ये आ गया आंसर इसका, देख लीजिए इसको जल्दी से देखिए, फिर आगे बढ़ते हैं और कुछ क्वेश्चंस बनाएंगे। ठीक है, ये तो हो गया। एक ये वाला बना दो, पिग, कैट और रैट और काउ के बारे में। All pigs are cat, all cats are rat, no rats are cows, इसके बारे में भी बनाइए एक क्वेश्चन। यही आज प्रैक्टिस हो जाएगा। अब सिलोजिज्म अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, खत्म है आज सिलोजिज्म यहीं पर। एक दो दो तीन क्वेश्चन और कराऊंगा फिर सेशन एंड करेंगे। जल्दी से करिए अटेम्प्ट इसको। हो गया? ठीक है, सी आया है आंसर सबका, बी आ रहा है। चलो देखते हैं क्या होगा। ऑल पिग्स are cat, ठीक, तो ये हो गया मेरे पिग का सर्कल, ये किसके अंदर आ जाएगा? All pigs are cats. Pig को मैंने कैट के अंदर डाल दिया, सारे के सारे पिग कैट हो गए। अब क्या बोल रहा है? ऑल कैट्स are rat, सारे के सारे कैट्स को किसके अंदर डाल दीजिए? रैट्स के अंदर, ठीक, ये भी ठीक है। अच्छा, नो रैट are cow, अब देखो क्या बोल रहा है, रैट्स और काउ के बीच में कोई इंटरसेक्शन नहीं है। अगर रैट और काउ के बीच में नहीं है तो कैट और पिग के बीच में भी पॉसिबल नहीं है। तो आपका काउ कहाँ पे बन जाएगा? काउ को बना लीजिए अलग से, इसमें एक ही डायग्राम होगा, दूसरा वेन डायग्राम पॉसिबल ही नहीं है। ठीक, इसमें आपका दूसरा डायग्राम पॉसिबल ही नहीं है। रैट्स और काउ के बीच में there is no intersection, possible ही नहीं है यहाँ पर।
तो क्या करोगे, कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। सम रैट्स are pig, क्या कुछ रैट पिग हो सकते हैं? बिल्कुल पॉसिबल है। देखो पिग का सर्कल रैट के सर्कल के अंदर में है, ये वाला कंक्लूजन सही है। सम पिग्स are cow, नहीं, पिग और काउ के बीच में कोई इंटरसेक्शन नहीं है, तो ये वाला कंक्लूजन गलत हो जाएगा। ऑल पिग्स are rat, बिल्कुल पूरे का पूरा पिग का सर्कल किसके अंदर आ रहा है? रैट के अंदर आ रहा है, ये भी सही है। सम कैट्स are pig, कुछ कैट्स जो है वो पिग हैं, बिल्कुल पॉसिबल है। सम कैट्स are pig. तो कौन सा स्टेटमेंट कंक्लूजन फॉलो हो रहा है? वन, थ्री एंड फोर। ये देखिए option number B, conclusion one, conclusion three and conclusion four follows. Option number B आ रहा है इसका आंसर, ऑप्शन नंबर बी। ठीक, देख लीजिए इसको भी जल्दी से। इसके बाद एक और सवाल रखते हैं। हो गया, ये बन गया एप्पल मैंगो। चलिए ये क्वेश्चन बनाते हैं, फिर सेशन को एंड करेंगे। I hope हमारा सिलोजिज्म में काफी प्रैक्टिस हो गया है। जल्दी से पंद्रह सेकंड में आंसर चाहिए मेरे को इसका, ड्रॉ करके बताओ, जल्दी बताइए इसका आंसर। हो गया? देखो क्या बोल रहा है, सम एप्पल्स are mangoes, ये हो गया एप्पल और इसके साथ इंटरसेक्शन करा दिए किसका, मैंगोज। ठीक है, सम एप्पल्स are mangoes. अब क्या कहानी है, ऑल एप्पल्स are orange, नहीं sorry all mangoes are orange. ये सारे के सारे मैंगोज को मेरे को किसके अंदर लाना है, ये सारे के सारे मैंगोज को आप ले आइए ऑरेंज के अंदर में। ठीक, all apples all mangoes are orange, और सारे के सारे जो ऑरेंज हैं वो किसके अंदर आ जाएगा, वो आ जाएगा बनाना के अंदर में। ठीक, ये हो गया मेरा बनानास का सर्कल। ठीक, ये बन गया मेरा डायग्राम। एक केस और हो सकता है, मैं यहीं पे बता दे रहा हूं कि मैंगो और एप्पल तो इंटरसेक्ट कर रहे थे। ठीक है, जब सेकंड स्टेट में बोला था कि ऑल मैंगोज are orange, तो एप्पल का सर्कल भी ऑरेंज के अंदर आ सकता है। ठीक, जो मेरा बनाना का सर्कल है वो भी पूरा एप्पल के सर्कल को अपने अंदर ले सकता है। तो ये एक और कंडीशन बन जाती है इसमें, अगर बोलोगे तो मैं ड्रॉ कर दूंगा कि ये हो गया मैंगो की कहानी आ, ये हो गया एप्पल का इंटरसेक्शन। अब ऑरेंज को मैं क्या कर दे रहा हूँ, मैं ऐसे बना ले रहा हूँ ऑरेंज को। तो अगर ऑरेंज ऐसा हो जाएगा तो फिर आपको बनाना का सर्कल कैसा बनेगा, ऐसा। ये दूसरा डायग्राम जो पॉसिबल है, ये जो है आपका दूसरा डायग्राम जो पॉसिबल है। अब कंक्लूजन चेक करते हैं, क्या बोलता है, some bananas are mangoes, some bananas are mangoes. बिल्कुल हमेशा ही जो पर्पल वाला सर्कल है वो ब्लू सर्कल के अंदर रहेगा। This is mango, this is banana, दोनों में पॉसिबल है। Conclusion one right. Conclusion two, all apples are bananas. नहीं, सेकंड वाले में तो सही है बट पहले वाले में सही नहीं है। रेड और ब्लू में इंटरसेक्शन हो रहा है, पूरा रेड कभी अंदर नहीं हो रहा ब्लू के, तो कंक्लूजन टू गलत हो जाएगा क्योंकि पहले वाले डायग्राम में नहीं फॉलो हो रहा। ठीक, all apples are orange, same कहानी, इसमें तो सही है, इसमें सही नहीं है, तो इसको भी हटा दीजिए। सम ऑरेंजेस are Apple, ये सही है। सम ऑरेंज are Apple, देखो क्या हो रहा है, पहले वाले में इतना हिस्सा एप्पल है ऑरेंज का, दूसरे वाले में तो पूरा ही है अंदर हो जा रहा है। तो some oranges are apple, this is right. तो क्या आंसर आएगा, only one and four follows, option number A. Only one and four follows, option number A. ठीक, तो इसको लिख लीजिए, देख लो कुछ डाउट है तो एक बार इसको देख लीजिए। तो ये हो गया। तो देखो आज के सेशन को मैं एंड करता हूँ दो मिनट बाद, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ले लीजिए। सिलोजिज्म मेरे हिसाब से अब आपका हो गया है, ठीक, तो इसको लेकर आप परेशान मत होना। एग्जाम में कॉमन सेंस लगाकर सॉल्व करिएगा, सवाल आपका सही आएगा। ठीक, तो आपको जो है इतना अब इस टॉपिक को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, तो चलिए आज का सेशन एंड करते हैं, कल मिलेंगे सेम टाइम पे तीन से चार। कल जो आपका CSAT in ten hours है उसमें एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा जिसके सवाल आते हैं एग्जाम में। वो टॉपिक जो होगा डेटा इंटरप्रिटेशन और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन नहीं होगा, क्योंकि इसका मैं अलग से चार चार लेक्चर की सीरीज कर दूंगा आपके CSAT के पहले ही, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का भी और डेटा इंटरप्रिटेशन का भी। ठीक, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कल। Thank you.